किसान भाइयों, आज की krishi charcha में हम बात करेंगे संरक्षित खेती की। खेती हमेशा ही, भारतीय खेती खासतौर पर हमेशा ही प्रकृति पर निर्भर रही है और इसके कारण कई बार हमको ये भी सुनने को मिलता है कि भारतीय कृषि जुआ है। परंतु अब इस कहावत से और इस बात से धीरे धीरे हम दूर हो रहे हैं और इस कहावत के विपरीत हमने अपनी खेती को अपने नियंत्रण में लेने की शुरुआत कर दी है और उसकी शुरुआत हो रही है संरक्षित खेती से। संरक्षित खेती का मतलब ये है कि जो प्राकृतिक आपदाएं बाहर फसलों को खुले खेत में नष्ट कर देती है, उन आपदाओं से बचने के लिए वैज्ञानिकों के द्वारा एक अनुसंधान के बाद में सुनिश्चित किए गए मानकों के आधार पर संरक्षित खेती का शुभारंभ कर दिया गया है। हमारे प्रदेश में भी बहुत सारे कृषकों ने इस योजना को अपनाया है, इस खेती को अपनाया है। संरक्षित खेती मतलब पॉली हाउस या ग्रीन हाउस में की जाने वाली खेती। ग्रीन हाउस का मतलब ये हुआ कि इसके अंदर एक ढांचा होता है, ढांचा चाहे लोहे का हो या लकड़ी का हो या बांस का, उस पर आच्छादित एक आवरण होता है। वो आवरण प्लास्टिक की फिल्म का हो, पहले पुरातन काल में कांच का उपयोग किया जाता था, या अभी एक्रिलिक जैसा एक मटेरियल अलग से आता है जो अल्प पारदर्शी पारदर्शी सा होता है, उसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जो छायादार जालीदार एक नेट आती है, उसका भी आवरण बना करके हम संरक्षित खेती कर सकते हैं। जब प्लास्टिक का उपयोग करते हैं तो उस ग्रीन हाउस को पॉली हाउस कहते हैं। जब जालीदार जो छायादार जाली है उसका उपयोग करते हैं तो उसको शेड नेट हाउस कहते हैं। तो ये दो तरह के जो मटेरियल अलग अलग उपयोग करते हैं, उसके आधार पर इसका नाम दिया जाता है। किसान भाइयों, मूल रूप से संरक्षित खेती में ये जो संरचनाएं उपयोग करते हैं, इसमें फसलों के अनुकूल वातावरण को नियंत्रित रूप से दिया जाता है, कृत्रिम रूप से, और फसलों की बढ़वार में किसी प्रकार की बाधा न हो, इस बात का सदैव व्यवस्था की जाती है, सदैव ध्यान रखा जाता है। इसका परिणाम ये होता है कि संरक्षित खेती के लिए जो संरचनाएं अपन ने बना रखी है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है। समय समय पर आवश्यकता अनुसार पानी और नमी की व्यवस्था की जाती है और तापमान को नियंत्रित किया जाता है। इससे पौधों की बढ़वार निरंतर होती रहती है। आपको मालूम है कि पौधे अपना भोजन धूप की अवस्था में बनाते हैं या सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में बनाते हैं, और पत्तियों का हरापन जिसे हरित लवक कहते हैं, उनके माध्यम से प्रकाश संश्लेषण के समय कार्बन डाइऑक्साइड और पानी की उपस्थिति में जो भोजन का उनका पहला स्वरूप है ग्लूकोज का निर्माण होता है, और इस निर्माण को बनाने के लिए जो सर्वोत्तम स्थितियाँ परिस्थितियाँ रहती है वो इस संरक्षित खेती के माध्यम से उपलब्ध कराई जाती पौधों को, जिससे उसकी उपज और गुणवत्ता दोनों ही बढ़ते हैं। एक बात और है यहाँ पर कि संरक्षित खेती में खुले खेतों की तुलना में कीट और बीमारियों के प्रकोप का भी हम बहुत अच्छी तरह से प्रबंध कर सकते हैं, क्योंकि सुरक्षित स्थान होता है, वहाँ पर सीधे कीड़े या बीमारियां सीधे रूप से आक्रमण नहीं करती है। जब संरक्षित खेती के घटकों में या इन संरचनाओं में फसल का उत्पादन करते हैं तो हम शुरुआत से ही मिट्टी का उपचार भी करते हैं, पौधों को भी ठीक तरह से उपचारित करके और तैयार करके लगाते हैं और उनका टपक सिंचाई के माध्यम से और ऊपर जो धुआं जैसा पानी देता है जिसे फॉगर्स कहते हैं, उनके माध्यम से नमी का नियंत्रण करते हैं, तो पौधों पर कीट बीमारियों के प्रकोप की संभावना कम रहती है। तो अधिक मूल्य की फसलें लेने के लिए और उनके गुणवत्ता को सुधार करने के लिए, अधिक उपज लेने के लिए संरक्षित खेती एक आपके लिए बहुत वरदान सिद्ध हो सकता है। इसके लिए सरकार द्वारा भी निरंतर प्रयास किया जा रहा है। तो किसान भाइयों, मुझे आशा है कि आप लोग इस संरक्षित खेती का लाभ उठाएंगे। आज की krishi charcha में इतना ही।